तो मैं लैब स्टार्ट करने से पहले एक बार आपको लैब के बारे में भी बता दू कि यह जो आपको सामने दिखाई दे रही है यह पीडियेफ आपकी वर्क बुक है आपकी स्टार्ट कैसे करने लैब उसके लिए एवरीवड़ी ओफ यू विल गेट जोया आप लोगों को सेंड कर देगी यू प्लीज चेक इट आउट मैं थोड़ा सा इसके बारे में भी आपक कर लिया एक लिए विलें 100 यूज कर लिया देन राउटर और स्विच इस जोन के लिए में अलग-अलग विलें यूज कर लिया अब जरूरी नहीं आपको यही सारा एज इस आपको कोपी करना वर्द थिंग इस अगर आप राउटिंग में ओके हो यू आ ओके विद ज्यादा फोकस करें तुवाड्स अवर पाइटोन फाइट का मैं जब फाइउ मारा स्टाट होगा तब मैं आप लोगों को बता दूँगा विंडोस पीसी में आपने नेटवर्क अडेप्टर की सेटिंग खोल लिए एंसी पी डोट सी पील करके आपकी कमेंड होती है यहा फिर कमेंड खोल के आपने राउट एड़ करने आई होप यू पीपल आर वेर इसलिए मैं इस पर ज्यादा करके नहीं दिखा रहा हूं अगर फिर भी आपको डाउट है तो बता देना आई विल टॉक अबाउट तो कमेंड यह रहती है एड़ करने की जो की केस सेंस्टिव यह राउट करके यह इसका मास्क है यह मेरा गेटवे है वर यह पी कहता है परसिस्टन्स रहे आपकी इस वज़े से माइनस पी कर दिया ताकि आपका सिस्टम अगर रिबूट भी करो तो आपकी राउटिंग टेबल में इशू ना है तो यह सारी चीज़े जो मैंने अभी आपको बताई यह Windows PC की बताई तो यह जो हमारा Windows PC है इसको राइट क्लिक करके आप ओन करोगे और जब इसको आप एकसेस लोगे आपको जो एकसेस दिखाई देगी वो कैसे दिखाई देगी आपने स्टेमल से लोगिन करना है इस तरीके से आपको एकसेस दिखाई देगी आप इसको बढ़ा करोगे तो इस तरीके से आपको बढ़ा होगा दिखाई देता है तो यहां पर मैंने आपको जो बात बताई थी वो ncpa.cpl वाली जो कमैंड बताई थी वो यहां से बताई थी I hope everybody of you are aware और आप कर सकते हैं तो यहां पर अगर आप यहां भी चेक करें तो मेरे भी जो स्क्रीन शोट्स लिए हुए एज इस मैंने राउंटिंग में वहीं से मैं आपको बता रहा हूं को इसके अंदर चेंज नहीं मिलेगा अब क्योंकि मुझे आपको आपने लेयर थ्री स्विच पर जो कंफिग्रेशन करनी है वो वी लेंस बना लेने हैं और वी लेंस असाइनमेंट कर देनी है पर्टिकुलर्ली लेयर टू वी लेंसाइनमेंट्स आई होप अगें एवरिबडी ओफ यू और अवेर नहीं विया तो आप यहां से देखके कर सकते हो यहां पर स्क्रीन शोट हमें लगाये हुए कौन-कौन से विलेन कहां पर है वो सब बताया हुगा फिर इंटरेट गेटवे राउटर आप देख रहे हो यहां पर इस इंटरवे गेटवे र सब इस राउटर पर चला झाए और इस राउटर पर क्योंकि मैंने यह ने ने ग्लाउड लगाया हुआ है तो यहां पर मैं ने अट कर दूगा यहां पर मैं ने लगा दो मों 0.0.0 की भी लगा सकता हूं कि कोई भी नेटवर्क आए तो वह मैरे बाहर चला जाए यहां की configuration में आपको दिखा देता हूं यू विल गेट इस configuration गाई बट फिर भी आप एक बार देख लो इधरनेट जीरो बई जीरो जो मेरा नेट क्लाउड से connected है यह वाला एक में उल्टा हो गया है क्योंकि यह पहले हम जीरो बई जीरो वाला यूज कर रहे थे लेकिन आप यह समझे लेना इस जीरो बई वन जो है इसको हम डीएस सीपी से आईपी दिलवाने वाले तो डीएस सीपी से आईपी इसको दिलवाएंगे तो डीएस सीपी से आईपी इसको मिल जाएगी उपर से command बढ़ी सिंपल रहती है आपकी आपने लिखना आईपी अड्रेस डीएस सीपी और क्यूंकि यहां पर आउटसाइड आपका नैट होगा तो इसलिए यहां पर एक एकसेस लिस्ट बनाई उस एकसेस लिस्ट के अंदर आपने एनी दे दिया मतलब कोई भी मेरा सबनेट हो वह नेटिंग के लिए मुझे जरूरी देती है आईपी एकसेस लिस्ट तो वह मैंने इस तरीके से बनाई और यहां पर कमेंड चला दी आईपी नैट इंसाइड एक सोर्स लिस्ट कोई भी हो मेरा सोर्स इंटरफेस मेरा गिग 0-0 है अपने केस में इत जीरो भाई वन हो जाएगा उसका मैंने ओवर्मोड करती है यहां तक प्लेज किसी को कोई डाउट है तो पूछ लो और यहां पर मैंने EIGRP चला के इन दोनों के बीच में कनेक्टिविटी इस्टेब्लिश करती है तो यह सारा ताम जाम इसलिए हो रहा है ताकि मेरी निचे वाली सारी डिवाइस यहां से निकल कर इंटरनेट यूज कर सकें इंटरनेट कनेक्टिविटी मेरे पास सोर्ण तो इस दो होल रिजर कोई डाउट प्लीज नो राधे ओके से नौर्थ बाउंड जो है वो डियसीपी राइट साउथ बाउंड जो है अपना स्टाटिक आईपी उठाएगा और यहां पर मैंने स्टाटिक आईपी डालके यह जीरपी चलाती है साथ में एक नेट यूज़ कर दो अब क्या रहेगा कि मेरे कोई भी सबनेट यहां से मेरे को गेटवे मिल जाएगा तो यहां पर इस स्विच्वे में एक डिफॉल्ट गेटवे इस तरफ डाल सकता हूं डिफॉल्ट राउट कि कुछ भी जाना है तो राउटर पर चला रह यहां इंटरनेट पर तो डैट इस हाओ आवर लैब इस क्रिएक्टिट तभी हम स्विच पे देखें इंटरनेट नहीं है अगर इंटरनेट नहीं है तो हमें ट्रबल्शूट करना पड़ेगा तो टैंट नाइट नाइप डेड़ी कि यहां से पता चली रहा कि इंटरनेट नहीं कोई पर अब हम स्विच पर लोगिन कर लेते हैं और स्विच पर लोगिन करते एक बार देख लेटें तो आई पी इंटरफेस पृश्च सारे इंटरफेस की कंफिग्रेशन हैं है पर टेक रवी डिफॉल्ट गेटवेज जैस तो IPLOUT, EIGR की नोग चेक करो, कुछ नहीं मिल रहा है न? ओके, कुछ मिलना भी नीची है किंकि, कुछ मिलना भी नीची है, उपर देखते हैं, यह उपर से तो एकी समनेट है मारा के नाटेट, यहां देखते हैं, इसको मिलना चेक, किया वम्हातन है, जूएसल, इसको मिलना, डीटल, EIGR की चेक काल भी, जूलन, फचल राउतर , EIGR कीच कोटर। और दिखकल, आप तो राउतर, EIGR की की काल दो टहें कोटर। देख सकते हैं वर्गबुक को अड़ करदिया है, यहां से Switch की भी Configuration उपए देख लेते हैं कोन से यह से सब्सक्राइब कर देता हूँ सब्सक्राइब कर देता है और इसको सेव कर देता है है इसको आपर करें आपर के चेक करें अरे वाह मेरा ये इंटरफेस ही कुछ दिख्कत दे रहा है इत जीरो बैजिरो है तो आपर चेकर लेते हैं आखे, वह को इंक रिट्रिफस ब्रीट अदिया, जिरो बाइ जिरो आखे एग्रोप मा इसका नोट किति हूँ है, ओके, वात बाउट यह आखे? आग एकमष्कन के चंटिविटिविटीच भी चेकर जोकाूँग? वह नाइस को नहाँ एक ही एंट्री दिखा रहा है उपर वाले की एंट्री नहीं दिखा रहा है इसको स्टॉप करके एक बर दुबारे से रिपीट करेंगे अब यह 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 पी हमारी अब आगी तो कहीं बार यह दिवाइस है इन्मूलेटर हो सकता है कुछ दिखा तो अब आगी है आप अब आप है अब मैं एक बर जर अपने पीची में जाके देखो तो यू कन ची इन्ट चीट विटी मेर आगे यह पीची में बीकोस बाकी जो भी हमारी कन्फिगरेशन थी वाइस थी यहां तक यह किसी को कोई डॉट हो तो प्लीज आस्क okay for the uh for the f5 so uh how about the license mat so do we need to install it or it will be a predefined license will be there no no we require there would be a trial license which will be having 30 days of validity so you need to put that keys don't worry we can generate the key i will tell you okay so let us do this part now okay now we will play around on the libraries we will jump to the f5 okay for proceeding up so abhi hem chalata hai apne devils per tenlet library eagar aapko yad ho to my first class mein as a demo meinnye aapko yee karke dhikhaay thi isi ko yad hai yee wala ki meinne karke dhikhaay thi bursitno ya bhul ga hai? I think nahi kiya tha ha minne first class mein. okay for it right now. मैं isko copy kar lye tha ho. मैंने क्या likhya? मैंने google पे गया हू. google पे जाके मैंने telnet library लिखी है. telnet library क्या होता है? library एक already written program होता है by somebody else. मैंने उस पे click किया. यह बहुत सारी चीजे इसके बारे में बता रहा है कि यह क्या होता है? functions इसके कैसे-कैसे use के हुआ है, जिसने मनाया है. मैंने यह telnet library as it is copy कर लिए. copy करके मैं क्या करता हूँ? यहाँ पर मेरा sublime चलता है. test उठा लेता हूँ. और यहाँ पर it done. इसको save कर देता हूँ. अब आपको थोड़ा सा मुझे information देनी पड़ेगी about a sky. तो पहले हम देखर strings मैंने आपको एक बताया था, right? strings में को कोई doubt? जो strings की हमने class कीती पहले? strings यहाद है? Yes or no? यह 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 तो जैसे हमने string की थी, वैसे ही एक ओर data type होता है, जिसके बोलते है a sky string. Okay? a sky string क्या रहता है? कि जैसे string है, string का आपका by default जो encoding scheme होती है, वो थी utf-8, utf-8, अगर आप लोगोंने asm में भी देखा हो, asm में भी आप क्या use करते हो, utf-8 language use करते हो, but a sky string या byte string जो होती है, वो जो character set आपका use करता है, वो unicode use करता है, जिसके अंदर आपका, यह different हो जाता है, यह आपका utf-8 नहीं रहता, तो यह होता क्या है, अगर character string पर हम बात करें, कुछ भी नहीं है, एक simple सी चीज है कि अगर आपने Chinese लिखने हो, तो हो सकता है, वो utf-8 नहीं, utf-8 use करता हो, या-16 encoding schema use करता हो, तो it depends, कि आप कौन सी language लिख रहे हो, उस language के according, आपकी जो encoding scheme में यह change होती रहती है, मैं अभी आपको ना एक चीज लिखा था, जैसे नहीं नौटपैड open के लिखा था, जैसे नहीं नौटपैड open की, तो देखो, अभी देखो, स्कीमा होती है, मतलब characters कैसे बने, simply अगर हम देखें, तो हमें क्या पढ़ा जाता था, वोवल्स कोन से होते हैं, consonants कोन से होते हैं, यह सारा कुछ पढ़ाया जाता है, इसी तरीके से computer के अंतर, जब यह चीज़े लिखी जाती है, तो encoding schema के साथ लिखी जाती है, English language या आपका ASM हो गया या कुछ भी आपकी इस तरीकी technologies है, वो by default ANSI या UTF-8 use करता है आपका, लेकिन अलग-अलग language, अलग-अलग encoding schema use कर सकता है, ओके, these are named as encoding schema, आप यह समझ लों कि computer में save करने का तरीका है, और यह आपको क्यों बता रहा हूं, यह इसलिए बता रहा हूं कि जिसने telnet library लिखी थी, उसने strings यूज नहीं किया, उसने byte string यूज कर दिया, अब जो यह byte string होता है string तो जैसे UTF-8 यूज करके आपको सारा काम करवा देता है, लेकिन byte string ऐसा नहीं, byte string के अंदर आपकी encoding हो जाती है, UTF-8 में, तो मैं अभी आपको थोड़ी दिर में समझाओंगा, तो आपको समय में आएगा तोड़ा हो, I know it is very new for you, तो it's alright, मैं अभी थोड़ी दिर में आपको बताने वाला हूं, तो you will understand, अब यहां पर अगर आप देखो, यहां पर ना दो तरीके आपको दिखाए होगे, पूरी इसके अंदर पिक्चर के अंदर, वह थोड़ा आपको समय हो, एक data type होता string, एक data type मैंने आपको बताया byte string, okay, मालनों मैंने निशांत लिखा, double quotes होए, यह क्या है, अभी तक हम नहीं पढ़ता न, string होता है, अगर इसको मैंने byte string में change करना है, तो हम इसके आगे simple B लगा, यह B बताता है, कि it is a byte string, यह python को बताएगा कि जब आप इसको save करते हो, तो आपकी encoding schema utf-8 नहीं जैने वाली किया, अब वो s का एक रेक्टर सेट में change हो जाए, ओके, तो हम utf-8, जो की by default रहती है, हर एक program के अंदर, इससे मैंने समझा दिया, कि वो characteristics use कर ले, again, it's for python, not for us, but हमें बताना पड़ेगा, क्यों, क्योंकि we are using a telnet library, जो बहुत पहले किसी ने बनाई थी, हाना, यह use में भी नहीं है, let me tell you, telnet हम use भी नहीं करते हैं आज कल, हाना, आप लोगों को तो पता यह due to security reasons, बट फिर भी मैं इस लिए करवा रहा हूँ, because मेरा main focus आपका telnet library करवाने का नहीं है, आपको python समझा नहीं है, और using telnet library, हम बहुत सारे programs करने वाले हैं, तो इस तरीके से मालनों, मैं आपको cricket ball से football खिला रहा हूँ, जब आपके पास सीधे football आएगी तो आपको लगए आरे यार कुछ भी नहीं है, तो it's really very hard, को मैं hard से आपको start कर रहा हूँ, और धीरे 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 everything will be very easy, तो I know, थोड़ा सापको understanding में आपको थोड़ी सी ठिक्कत आ सकती है, अगर आप समझोगे तो कोई बहुत ज़्यदा ऐसा नहीं है कि locate science है, दो तरीके के data types है, एक data type आपको string होता है, एक आपको byte string होता है, byte string की सिर्फ encoding schema जो रहती है, जैसे computer की language में आगर आप बात करो कि computer को कैसे save करना है, computer कैसे समझे, तो computer by default string utf-8 एक language आपके encoding schema रहता है, और अगर आप मैं वही दुबार से बात बोलता हूँ, विशाल, आप ASM batch में थे right, आपको application language याद है, हम utf-8 select करते थे, yes or no, तो यह भी वही है, encoding schema है, और यह security policy के लिए कोई भी device पर, आपको mention करने पड़ते हैं कि आपकी application की by default characteristics schema क्या है, जो कि utf-8 होती है by default, बट अगर कि माल और जैपनीज है या कोई और है, तो application owner आपको बताएगा कि नहीं नहीं, मेरा यह जो schema है, यह नहीं है, जो by default हम use करते हैं, बट ही यह है, तो आपको बस वहां पर change करना होता है, ओके, तो यहां पर string और byte string की हम बात कर रहेते हैं, let's come back to the topic, ठीक है, और यहां पर मैंने अभी आपको बताया कि एक आपका string हुआ, एक आपका byte string हुआ, उसके अगर मैंने भी लगा दिया तो वह byte string हो गया, बहुत easy, आपको एक fundamental तो समझ में आ गया, तो यह तरीका नमबर वन था, this is one way, अब हम बात करते हैं, second way की, कि आपके पास कोई string जो है, वो directly available नहीं है, कोई variable में है, let's say, a variable है, जिसके अंदर निशान के, अब मुझे variable use करके string बनाना है, तो मैं इसको क्या बोलूँगा, a क्या है, utf-8 है, मैं इसको बोल दूँगा, भाई, मुझे तुझे byte string बनाना है, तो मुझे तुझे encode करना है, s का एक रक्टर में, simple, अगर variable है, तो मैं इस तरीके से use करूँगा, simple string है, तो मैं b लगा आगे, यह दोनों तरीके सांट में आगे, first way और second way, any doubt, no, no, perfect, तो अभी हम देखते है, बनी बनाई खिचडी को, यह हमारे पास बना बनाया प्रोग्राम है, यह प्रोग्राम क्या करेगा, एक में निटलने लाइबरी है, यह कहीं पड़ियो है, ओवर दे क्लाउट, ओके, मैंने अपनी स्क्रिप्ट बनाई, this is my script, जिसका नाम test by, मैंने इस लाइबरी को उठा के, यहाँ पे लिए आया, तो मैंने लिखा, import telnet library, import का मतलब है कि, मैं यूज करूंगा telnet library, ओके, ओके, और telnet library से ही, मेरे यह सारा प्रोग्राम में ने उठा लिया, जिसके बारे में मैं अब यह थोड़ी देर में आपको समझाने वाला हूं, ओके, लाइन नमबर वन का अभी इग्नॉर करना मैं उस पे भी आवगा, तो यहाँ तक किसी को कोई डाउट की, यह import telnet library क्या है, ओके, और यह मैंने क्यों किया, क्योंकि मैं बाहर से किसी library को import कर रहा हूं, अब क यह python के basic package जब आपने install किया था, सबसे पहले python install किया था, उसके अंदर इनकी information होती है, अब रोज नई से नई library आ रही है, इसकी information आपके python package में नहीं हो, उसके लिए आपको क्या करना पड़ता है, उन libraries को आपके PC पर install भी करना पड़ता है, import तो लिखो गई है, कि मैं इसक आपने system पे same like हम as an apps इसको install करेंगे, कैसे करेंगे, क्या चीज होती है, वो मैं बाद में बता हूँ, फिलाल, just I am giving you overview, ओके, तो बाद में हम जितने भी libraries करेंगे future में, तो पहले आप उनको install करोगे, जैसे app install कर देते हैं to the play store, ओके, अब हम चलते हैं, line number four अगर आप देख line number four देखो, line number four क्या है, कुछ भी नहीं है, एक variable है, variable के अंदर मैंने value डाली है, बट यहां पर गलत है, क्यों, क्योंकि host नाम का मेरा variable है, मैं इसको change कर देता हूँ, पूरा change कर देता हूँ, इसको देखो, यह मेरा by default program उसने दिया हुआ है, telnet library के engineer, मैं यहां पर डाल देत नहीं है, अब डिवाइस की IP चाहा है, इसको देखो है, टूहंदर वन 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 टेंटी, डिवाइस की IP है, 200.1.1.20, ओके इसको इसको इक बाइट करके देखो, हो रानी, वन नोट वन दो, क्यूंकि हमने telnet करना अभी थोड़ी देर में, थूड़ी देर में, थूदर पाइ पहले चेक करके देख लेते हैं, हो रहा है, इसको, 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 मैने telnet नहीं गिया, मैने आपका SSH कर देखो, तर देखो, telnet करने के लिए, जैसे ही मैं डाला, तो मैरे क्या रहा है, सबस्के पहले, यूजर नेम जो मेरा है, जो सिसको, सिसको में डाला हुए, पासवर्ड आ रहा है, पासवर्ड में भी मैंने सिसको डाला हुए, जैसको एंटर मारता हूँ, तब जाके मैं device पो लोगि बहुत इज़ी है, लेकिन अभी मैं आपको समझाओंगा, तो यूजर पीपल विल गेट तो नो कि यह सारा कुछ चल कैसा है, और बहुत इज़ी है, राइट, अब मैंने device की IP ली और एक variable में डाल दिया device, यह device IP डाल दो इसका जो भी variable का नाम आपको रखना, इस तरी किसे user name, और input function से मैं ले लेता हूँ, एक ओके, enter the username, और साथ में उसे कर देता हूँ, एक space देता हूँ, ताकि जब मेरी script चले, तो इस तरी के से user को दिखाई देगी, हम वेट कर दो, ओके, username लिगा, तो मैंने host भी इटा दिया, यहां से user भी इटा दिया, मैंने दो अलग से variable ले लिए, तीसरा आप देख रहे हो password, आप समझो ध्यान से, देखो, shoulder surfing हो जाती है न कहीं बार, कि आप यहां पर डाल रहे हो password, Cisco Cisco, ठीक है, कोई मेरे पीछे खड़ा हुआ, और वो password देख रहे है, that is not good, तो input function में क्या होता है, कुछ भी आप write down कर रहे हो, वो आपको दि दिखता है, एस्टिक नहीं देता है, वो दिखता है आपको, plain text है, तो हम क्या use कर लेते है, input function जैसे यह function है, get pass, get pass, again, किसी ने user defined function बनाया हुआ, तो get pass आपका यह program का नाम है, किसका नाम है, program का, program के अंदर उसने एक अलग से function से बना रखे होंगे, और उस function में भी जो ना get pass और function का नाम भी get pass, तो यहाँ पर जब मैं कर रहा हूँ, import get pass तो मैं किसे import कर रहा हूँ, इस पूरे program को, जब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, तो मैं यह लिख रहा हूँ, कि मैं get pass से get pass नाम के function को call करता हूँ, और यह function क्या करेगा, यह function input ही लेगा user की, लेकिन मुझे दिखाई नहीं देगा तो कोई इस ड्रोपिंग कर रहा होगा तो नहीं दिखाई देगा उसको कि हम क्या करते हैं तो पासवर्ड पर जैसे मैं लिख दिया आपकी silence is telling that there is no doubt. let's proceed, line number 10 क्या कहती है कि मैंने एक variable बलान गा TN ता कि मुझे यह चीज बार बार ना लिखनी पड़े, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ पर, यहाँ अरे जगापर, मुझे यह चीज ना लिखनी पड़े, इसलिए मैंने एक छोटा variable गुना लिया TN और TN में मैं क्या कर रहा हूँ Telnet library को मैं call कर रहा हूँ Telnet library के अंदर मैंने Telnet function को call किया और उसके अंदर क्या डाल लिया इसने पहले host लिया वा था मैं device IP डाल दे तो मतलब इस तरीके से मेरी script telnet कर रही है तो यहां पर मुझे यह चेंज कर देना host की जगा मुझे का डाल देना device IP डाल देना device IP तो इस इस दा वे तो टेल कि telnet library से मेरी script उस specific IP पर जाके login कर लिए login करने के बाद अगर आप line number 12 पड़ोगे अभी आप line number 12 टू line number 21 तक बड़े ध्यान से देखना we are using byte string ओके सबका सब byte string है तो byte string क्यों है क्योंकि हम telnet library use कर रहे हैं और telnet library जिसने बनाई थी उसने byte string में बनाई थी बहुत पहले बनाई होगी है ठीक है आज के इसको कोई use नहीं करते है आगी तो लेकिन परमिकों में भी आपकी byte string यूज होती है जो परमिकों अभी भी चल रहे है इसलिए मैं आपको byte string है तो कुछ programs करवा रहा है ओके इस आर वरी इंपोर्टेंट तो यहां पर अगर आप line number 12 to line number 21 देखो तो हमने string को byte string में convert कर दा है और कुछ में अब देखो जब मेरी device जाएगी उसको सबसे पहले क्या प्रम्ट होना चाहिए यूजर ने कम ओं थोड़ा सा बोलो यार साथ ने समझ में आ रहे हैं नहीं मुझे के सब कर चलेगा तो यहां पर यहां पर यह बाद सब्सक्राइब है अभी line number 12 की मैंने username क्यों लिखा इसे read until नाम से एक function बना रखा है उसने तो read until एक function क्या कर रहा है कि पढ़ेगा देख जब तक username ना आ जाए ओके अब यहां पर मैंने देखो राइट नाम का function यहां पर एक राइट नाम का function क्या करेगा यूजर नेम को जो भी मेरा username होगा जो भी मेरा username होगा यह देखो यह way 2 है अब इसको ना मैं थोड़ा सा दुबार से वह लिख देता हूं ताकि आप लोग catch कर जाओ अधर रवाई जब समझ नहीं पाऊगे वे वन था string को मेरी कोई भी string है उसके आगे में लगा देता था ready to use मेरी string है तो यह way 1 था जो मैंने यूज किया line number 10 फिर way 2 था कि मेरा एक variable है और उसके अंदर मेरी कोई एक string डली होगी इसको अगर मुझे byte string में change करना है तो मैं simple क्या करूँगा मैं variable लूँगा उसके बाद लिख दूँगा यह एक function मैंने use कर लिया encode नाम का मैं encode कर रह यूज करके मैं sqi character set character set use कर रहा हूं तो दोनों में string को byte string में convert कर रहा हूं अब अगर आप यहां तक देखो सिर्फ यहां तक देखो इसको बंद कर देता हूं तो आप लोगों को समझ में आएगा कि यहां पर यह क्या हुआ line number 13 मैंने username को byte string में बना दिया अब देखो जैस वैसे string को integer में आप add नहीं कर सकते हैं वैसे ही string को आप byte string में भी add नहीं कर सकते हैं अब आप कर क्या रहे हो आपको लिखना है sqo देखो जैसे ही आपके पास username prompt होगा जैसे ही आपको पास username prompt होगा आपको लिखना है sqo और sqo लिखने के बाद आपको enter done sqo कहां से लिए ह तो मैंने यूजर्णेम को कर दिया बाइट स्ट्रिंग एंट इसको कहते हैं इसका मतलब क्या हुआ इसका मतलब आम भाशा में हम लिके एंटर डालते हैं तो Python यहां पर क्या कर विए? इसको लिखे एंटर आविए. एन इटाव दो एनिबडी. नो स्टू. निशांत, चेतन. नो स्टू. नो स्टू. नो डॉर. परफेक्ट. ओके. अब यहां पर यह सारा जो पोड़ इसने बड़ा बेकार लिखावो. तो मैंने इसको तोड़ा से चेंज कर देता हूँ. विज्वल स्टूडियो को नहीं यूज कर दे. इसके अंदर वो वाला नहीं चलेगा. प्रॉप्रोग्राम तो मैंने पहले लिखा है. अब मुझे रीड कहा तक करना है? यहां तक पासवर्ड नहीं आ जाता है. पासवर्ड पासवर्ड तक मुझे रीड करना है? फिर यह पासवर्ड में पढ़ा हूआ. यहां से मैं इसको चेंज करके पासवर्ड करता हूँ. इसको अठा देता हूँ. यह फाल्म तुमें टाइम पास कर रहा है. पर्णा में हैं कॉंप्लेक्शन और प्रोग्राप को ओके यहां तक बास सब्सक्राइब आगी आपको सभी को कि यहां तक किसी को को डाउट लाइन नमबर 14 ता अब user को पता चलना चाहिए यहां पर प्रिंट स्टेटमेंट यूजर के लिए पहली स्टेटमेंट थी इसके लिए यूशर के कि लोगन टूद टिवाइस अँके तुद ट्यवाइस जो भी मेरी डिवाइस है is successful और यहां पर मैं draw format करके आपका use कर लिता हूं क्या था device device IP तो यह print statement किसके लिए user के लिए तो यहां पर मैं डाल भी देता हूं this line is for user अच्छे यहां से डालना शुरू करता हूं इस हम हार्ड कोड कर रहे हैं इसको इस इस फोर यूजर यूजर डालेगा पासवर्ड भी यहां पर हम क्या कर रहे है तो डिवाइस के लिए बना है हमने यह भी डिवाइस के लिए है डिवाइस रीड करेगी यूजर नेम तक यह कमेंड हम राइट कर रहे हैं डिवाइस के लिए अगें यह भी डिवाइस के लिए है क्योंकि डिवाइस से ही वह पासवर्ड रीड कर रहा है यह भी डिवाइस के लिए है क्या है यहां पर मैंने प्रिंट किया एक मैस उसे वह यूजर के लिए और दिवाइस के लिए बिल्गुल अब जब मैं डिवाइस में इस तरीके से होगा, फिक है, तो आइप इंटरफेस ब्रीफ देखूं, तो अच्छा इस तरीके से यह डला हुए, मैं क्या करना चाहता हूं, इंटरफेस लूप देखा हूं, है ठीक है हम हंडर बनाते हैं तो मैं राइट क्या करूँगा सबसे पहले तो मुझे राइट करना है यहाँ पर जाके कौन फ्री लिखना है कौन टर्मिनल में जाने के लिए मैंने सिर्फ कौन फ्रीड लिख दिया इसको बाइट स्ट्रिंग में करवाट किया और स्लैश एंड डाल दिया ताकि एंटर लग जाये इसको कोपी डाल जाए इसके बाद मैंने क्या बनाना इंट्रफेज लूट बैक अंडर बनाना उसके बाद क्या कर देना सिर्फ डिस्क्रिप्शन दे देता हूं आपकी हम देख पाएं कि यह हमने बनाए डिस्क्रिप्शन इसके बाद मैं एंड कर जाता हूं डिवाइस में से बाहर निकलना मुझे और फिर एक्जिट कर जाना और यह लाइन यह बताती है कि जो भी इसने अभी तक किया टैलनेट लाइडरी ने वो सारा का सारा पढ़ो और उसको डिकोड कर दो स्काइस से मतलब उसके सिर्फ सिंपल स्ट्रिंग बनाके दिखा दो कि तुमने किया चाहिए यह सारा मैंने बना दिया टैस्ट से अब क्योंकि सब्लाइम है सब्लाइम में ना मेरा इन्पूट फंक्शन काम नहीं करेगा तो मैं क्या करता हूं सीडी डेक्स्टॉप करके मै यहां से पॉकJack कि सिन देखो इसमें अभी सक्रेप्त कहा एंगी ससे पहले line बनबघल नंका चलीगी 7 पर फिर गैट सब्सकौद । इच्व को आपको दिखाई नहीं दे रहे लेकिं ने डाल दिया और मुंब जैसे मैं ने एंटर किया पाइटान गई लाइन नमर 9 पर यह इसने यूजर नेम पढ़ा होगा डाला होगा पासवेट पढ़ा होगा डाला होगा फिर लाइन नमबर 16 तो यहां लाइन नमबर 16 की यहां पर आउटपूट दिखा दिया आपको लोगिन टुट डिवाइस फिर यह सारा काम जाम जो हमने किया था वो इसने करके दिखाया जो लाइन नमबर 24 हमें पढ़के बता रही है और यह एक्जीट हो अब सेम चीज़ अगर मैं यहां पर जाकर देखो तो आई पी इंटर बन गया है इंटरफेस डिस्क्रिप्शन अगर हम देखें तो मेर बाई पाइथोन 26 जो नमबर है उसको यह बना हुआ है तो यह सारा आपका काम हुआ थूप पाइथोन स्क्रिप्ट आउटपूट में आ रही है कि कौन सी आउटपूट हम डिवाइस के लिए बना रहे हैं कॉनसी इंपूट हम डिवाइस यह आउटपूट डिवाइस के लिए कर लें कौन सी इंपूट हम यूजर के लिए lesson में आ रही है सबीको एक बड़ स्क्रिप्ट देख लाएं तो इस तो यह सारी की सारी मेरी डिवाइस के लिए नोडाउट आगे चलूं तो यह सारी फॉंक्शन के बारे में पढ़ना है तो कहां पर मतलब को यह साथ मैंने भी आपको बता है यह जब आप टैनेट लाइबरी लिखते हैं यह देख कि मतलब यह दुतना परने के ना जरूती नहीं पड़ेगी इक दो बार आपने लाइबरी पर काम किया तो आपको जितने आपके काम केया ना वो आपको समय है कि अगर आपको पढ़ना है कि अगर आपको पढ़ना है कि अगर अगें को यूज नहीं कर रहे हैं यह मैं आपको सिर्फ पाइथोन के यह प्रस्पेक्टी से बता रहा हूं अधर्वाइज हम एकाम करें और अगली स्क्रिप्ट इसे अभी हम बात करेंगे लेकिन उस पर बात करने से पहले मैं आपको क्रेश्चिन पूसता हूं ताकि लोजिका बताओ अब यह तो मैंने मैनुवल सारा काम किया तो क्या फर्क पड़ा सी एलाई या पाइटोन में कोई फर्क थोड़ी बड़ा जैसे मैं कर रहा था वैसे मैंने पाइटोन से कर दिया अब थोड़ा सा इंट्रिड्यूस करता पाइटोन का लोजिक ओके मालो मुझे लूब बनाने वीलें बनाने कुछ भी बनाने मुझे 20 वीलेंस बनाने है ओके वीलें 10 से लेके वीलें 30 तक बनाने है और हम मुझे स्क्रिप्ट से बनाने और यह ताम जहां मुझे दुबारा दुबारा नहीं लिखना है तो मैं कैसे कर सकता हूँ? We can run a loop while loop or for loop तो we can run a while या for loop for short My question is now while या for loop device को सुन्च में आते हैं कि? I think yes कौन सी device को सुन्च में आता है? Cisco को, Juniper को, Dell को और कौन सी को नहीं आता है? और मुझे कैसे पता जालेगा किसको आता है, किसको नहीं आता है? Yeah, that's a typical question It's all right, it's all right जो भी आपको सुन्च में आता है आप बताओ बाकि मैं तो बताने ही वाले No, sir, not sure not sure किस device को आता है किसको नहीं आता है It's all right Chetan? I think so, while you have for loop it will be in the program but the function we are calling like like us really saying to send command and receive output Good, good देखो, अभी यही आपको ना पूरा भी कुछ स्क्रिप्स में आपको यही समझना पड़ेगा basic scripts हैं यह कि कौन सी चीज डिवाइस के लिए और कौन सी चीज हमारे लिए while loop या for loop is for the python not for the device हम क्या करेंगे for loop यूज करके while loop यूज करके bulk commands generate करेंगे और डिवाइस पे जब वो command जाएंगी that will go one by one अब वो आप manual बनाते हो या वो loop से बनाते हो डिवाइस से उसको कोई मतलब नहीं अभी हम देखते हैं सेकिंड प्रोग्रेम यू पीपल विल गेट तू नो कि मैं क्या बोटा है अभी सब्सक्राइब आप दो मिनिट में इनपूट ना लेके मैं डिरेक्ट हाड़ कोड कर रहा हूं आपको इनपूट यह गेटपास यूज करना है इन रियल वर्ड सिनरियोस क्योंकि यह यह स्टेटमेंट्स आपको डिवाइस स्पेस्ट्रिप्स में नहीं लिखनी चाहिए हाड कोड नहीं करने चाहिए ओके यह लेटराओं में आपको उता हुआ कैसे यह किसी फाइल में डाल सकते हो और वह फाइल को कैसे आप पड़ सकते हो दीर दीर आएगा सारा लेकिन अभी फिलाल जितना स्टेप बाइस्टेप में चल रहा हूं वैसे ही आप चलो तो यू वि बने डाला प्रिंट स्टेटमेंट डाल दी यहां तक मेरा सारा प्रोग्रेम सेंट यहां पर मैं कॉन फ्टी में गया अब यह जो लाइन है और दिस इस नोट वो डिवर्स के लिए यह हमने बनाई है इटरेट करने के लिए डिवाइस पर कॉन सी जाएगी यह लाइन जाए यह लाइन जाएगी यह लाइन जाएगी और यह लाइन जाएगी और यह लाइन कितनी बार जाएगी वह हम डिफाइन कर रहें लाइन नंबर 18 मतलब लाइन नंबर 18 से मैं यह कमेंड्स बार बार जनेरेट कर रहा हूं और वो कमेंड्स कहां भेज रहा हूं वो कमेंड्स भ अब यहां से लेकर यहां तक मैं थोड़ा बताने वाला हूं वह समझें एक सिंपल सा मेरा लूप होता है और वह आप लोग कल थे नहीं तो मैं थोड़ा सापको यहीं बता रहता हूं ताकि नोबड़ी विल बी ओफ पेज मैंने लिखा और एन इन रेंज वन से स्टाक्चिया मैंने 21 तक क्योंकि रेंज का एक फट्नामेंटल यह कहलाता है कि यहां से वह स्टार्ट होगा और यह एन माइनस वन ओ अगर यह एन है तो कहां तक जाएगा एन माइनस वन तक जाएगा बतल टुएंटी तक जाएगा तो अब एक मिए लूप लिख दो फिर बताता हूं वान टू टू ट्रीव प्रेंट अगर अगर इस नूप को मैं चलाओं तो यूपीपल विल जो आप कुछ भी ले सकते हो ए मैं लोग लेते हैं तो इसको फॉर एन इन वाट और जो काम करता है, वो किसी एक Не काम करता हिंटरेबल बतला कुछ सेक्वेंस पड़ा हो किसी चीज का तो एन कि जाइ पर पर फफिल फिल फटीड बढर फिल थागा फुर्ट फॉर्स बढर और जैयसे ही वो लाज्ट कम्डीन होता है और एक फोर लूप मेरा कहता हुआ जयता है ल連क एक शन्रादे तोai 올 मैं उस पर आथा हूं अभी तो अभी जो मैं आपको बता रहा था यह क्या है यह इस तरह के से है वन पे टू पे थ्री पे और टिल यह 20 तक है तो मैंने वह रेंज यह क्эт 15नेलान चैशन और प्रेंट करेंड पाएट पैके लिए अगा IS F85 कलिया यह इस वर की अड肉 कर रहे हैं यह B29Оने और यह B shocking कि आइन एम यह यह चीज़ हम कर रहे हैं कि यह निईु लाइन कैसे हो हम फॉर रूप से बना रहे हैं यह वाई लूप से भी बना सकते हो यह किसी से भी कर सकते हो तो मतलब फॉर पाइथोन एवरी टाइम इट इस गोई अप ड़ अप डाउं तिल हमस्ट टैम जब तक यह आपका जो सिक्वेंस है जो आपका वो खतम नहीं हो जाता है जब वो खत यहाँ पर मैंने एक छोटा सा यह बना के दिखा दिया इसको मैं बड़ा कर देता हूं कितना टाइम लगेगा मुझे 1060 दिखना है बस यहां तो इतनी बार रिपीट हो जाएगी कमेंड हमारी अब देखो मैरी कमेंड किस तरीके से हाव ब्यूटिफिली वी डिजाइंड है हमने क्या बनाना है 101 लूबैक से 1059 तक चलेगा विकोज एं माइनस वन तक चलता है रेंज मैंने भी आपको बताया था तो 1059 तक चलेगा लूबैक बनेंगे हमारी डिवाइस पर अजो वो बन रहे हैं तो सबसे पहले कमेंड कुन सी ड़लेगी सबसे पहले कमेंड 19 टक क्या करेगी यह लिखी इंट लुपक, लुपक मेरा 101 है, 101, उसके बाद यह मारतेगी, enter, line number 19, any doubt to anybody, please ask, please, Chetan Nishant, no doubt, no doubt, okay, for interface, लुपक, plus string n, so n would be 101, 101, and it will be, okay, what about, आपका ये integer है, 101 is integer, आपका ये integer है, 101 is integer, आपका ये आपका ये इसको, and what you are doing, you are concatenating it, आपने लिखा, ABC plus B, तो ये होजएगा, ABCD, bit like the same, what is B over here, this B, yeah, this B and this B is the way number one, for byte string, क्योंकि आप byte string को byte string में add करोगे, तो यहाँ पर आपका, तीन आप add कर रहे हो, तो पहली आपकी byte string ये है, दूसरी byte string आपकी ये है, तीसरी byte string आपकी ये है, ओके, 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 यहाँ पर plus symbol है, आप देखो, कंकेटिनेट कर रहाँ, ओके, यह, ओके, तो line number nine मेरी कहल करेगी, interface loopback, loopback 101 करेगी, और enter मारेगी, और जैसे ही, दूसरी बार आएगी, ये 102 करके enter मारेगी, और ये कहां तक चलेगी, 1059 तक ये चलने वादा है, क्योंकि मेरा loop define कर रहा है, यह तक line number 19 की कहानी साल में आगी, सभी को, any doubt? No sir, perfect, line number 20 देखते हैं, line number 19 ने लिखा, interface loopback 101, कोंटी में हम चले गे थे, और रेड़ी पहली line number 17 में, फिर ये आया, फिर कौंट पे दूसरी कहानी आती है, ये लिखती है, IP address 1.1.something, तो ये होगा, IP address 1.1.1.1.डेश, ये क्या है, n की value है, n की value 101 है, तो 101 से शुरू हो जाएगी, फिर मैंने यहाँ पर space डाला हुआ, तो ये space के बाद क्या जाएगा, 255, 255, 255, 255, उसके बाद एंटर डाल देगा, तो क्योंकि मेरा ये 255 तक ही जाता है, तो मेरी ये, थोड़ा मेरा को change करना पड़ेगा, प्रोग्राम में, अधर्वाइस ये मेरा को error लेगा, वन से लेके, 254 तक कर देता हूँ, ऐसा कर देता हूँ, और ऐसे मेरा loopback, वन से लेके 254 तक बनेगा, पासर में आ रही है, ये माली line, line number 20 is clear to everybody, 253 जेक्सार, 1-1, हाँ जी, 253 जेक्सार, अच्छा हाँ, तो यहाँ पर मैं 255 लिग देता हूँ, येस, तब 254 तक चलेगा, राइट, फिर मैंने no shut कर दी है, तो ये भी हर बार no shut होगा, फिर मैंने description लिख दी है, using python, फिर उसके बाद, जैसे ही मेरा ये सारा complete हो जाएगा, ये मेरा सारा complete हो जाएगा, मैं end करता हूँ, exit कर देता हूँ, और print डाल देता हूँ, कि भी है, मैंने comment डाल दी है, below are the comments, ये comments आप पढ़ सकते हो, और उसके बाद, thanks का एक message आजएगा, और मेरा काम खतम हो जाएगा, control B करके इसको आप run कर सकते हो, आप देखो तो ये कहा रहाएगी, turn net to the device, आपके भी बहुत जदा है, मेरी comments बहुत जाएगा, तो ये थोड़ो time ले रहे, बना के रहाऊं है, लोगवर्ट बना रहाएगा, वेट करते हैं थोड़ा नहीं, देखो, हो गया, line number 26 पर आगी, आभी थोड़ो read करने के time लगा रहे, आँचे जब टेका हम करके देख लेते हैं, 200.1.1.20 थे था ना, Cisco, Cisco, ओके, तो आईपी इंटरफेस ब्रीज, ये देखो, अच्छा, पूरा चला ही नहीं हो, देखो, अभी चल गया, ओके, चला नहीं थो, देखें अभी पूरा बना के, हाँ, बना गया, इस इट क्लियर टू अवरीबडी, तो विदिन 46 सेकेंड में, हमने, 254 लूबच बना के, त्यार कर दिये, मतला है कि ये छोटा सा यूस केस था आपको, ये कुछ भी हो सकता है, बाद में मोर इटरेट करेंगे इसको, बट जस्ट फोर टाइम विग, आप इसमें बोल रहे हो, प्रिंट, रीड ओल, जो भी किया है, अब जो आपने परिंट, इसको देखे हो, इक फंक्शन है, रीडो, रीडो मतलब, जो भी उसने काम किया, वो सारे रीड करो, अब जो आपने रीड किया, वो किसमें था, एसकाए में था, मतलब बाइट स्ट्रिंग में था, मुझे बाइट स्ट्रिंग में नहीं दिखाना, मुझे किसमें दिखाना है, स्ट्रिंग में, तो जब मैं स्ट्रिंग को, वाइट स्टिन्ग में करता हूं तो मैं इंकोड लगा देता हूं लेकिन बाइट से अगर मुझे दुबारे स्टिर्इंग वह ना नहीं तो मैं डिकोड कर दूंग कों नो और यहां पर डाल दूंग आपको बाइट स्ट्रिंग में थोड़ी दिखाई दे रही हुआ काम भी करके देखता हूं यहां में पाइटन में होगा प्रिंट करता हूं वाइट स्ट्रिंग को इंट्रफेज लूपएक्ट 10 कि आपको अपने कुछ इंजेंपल देखना चाहरा था यह कुछ सेने होगे क्या है यह डॉट दीट कोड़ एस देखो यह यह काम करता है देख रहो पहले बी आ रहा था सामने अभी बी नहीं आ रहा है ठीक है विश्वल यह सर् कि इंट्रिंग की कहानी है कि इंकोडिंग डिकोडिंग यह करता तो यह फुद से है लेकिन वैसे थोड़ा सा आप देख सकते हो कि अगर आपको चेक करके देखने हैं तो आप यहां सिंपल लिख चेक कर से हुआ है वह कि किसी और को कोई डाउट मुझे डाउट है यह जो ट्वैंटी सेवन्थ लाइन है यह तब जिए फोरा फॉर लुप कम्प्रीट होगा ना तो वह तुटी सेवन लाइन जब आएगा जब यह सारा कुछ हो जाएगा हो जाएगा तो जब यह परस्ट फॉर्लो करता है के कमेंड कुछ करते हैं तब तकator कaları करता हैог मेशिज का से रिडो करते का बफॉर में अपने वफ़र बना लेगा आपकर यह पर फेयर पर कर देगा वहाँसे सारी मेमृ यूटिलाइज करके सब्लाइब ठीक है कोई डाउट नहीं है तो एक ब्रेक लेते हैं टैन मिनेट्स का उसके बाद हम टैनलेट का ओर पढ़ेंगे आड़ ओके और काफी जार इस्क्रिप्ट्स हैं तो वह हम शुरू करते हैं कोई डाउट बिफॉर गइंटु दे ब्रेक नुसर्थ नहीं है तो एक उस हुआ है तो एक उसें झाल प्रखनेंगे घचाहँ जिड़ दोर आड़ हम टुरू जएँदोर बिफट्स वाह प्रव खड़ी जैंगे और कोईवरा मेंटू देट ब्सक्रिदा दो खिसेयोग हैं प्रबस्नी जएख मैं क्र तो आपने सेंटीन, बहाईश